हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है ए और बी हमें दो मैट्रिक्स गिवन है, ठीक है? और हमें दिया हुआ है A into B equal to six है, ठीक है? तो दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या आता है। ये है one two x three minus one into two ठीक है? और ये किसके साथ मल्टीप्लाई होगा? वाई एक्स वन और फाइनली हमें कितना मिलने वाला है? सिक्स एंड एट ठीक है? इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना दे देगा? Y plus two x plus x और यहाँ पे कितना जाएगा? Three y minus x plus two और ये किसके इक्वल हो जाएगा? सिक्स एट के, ठीक है? यहाँ से एलिमेंट्स को कंपेयर करके हम इक्वेशन बना सकते हैं। Y plus three x equal to six and three y minus x equal to six, ठीक है? पहले वाले इक्वेशन को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो ये क्या हो जाएगा? Three y plus nine x equal to eighteen और दूसरे वाले इक्वेशन को सेम लिख के अगर हम सब्ट्रैक्ट कर दें, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? ये कैंसिल हो गया, ये हो गया ten x equal to twelve, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन पॉइंट टू, ठीक है। एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं तो y कितना हो जाएगा? Y equal to y equal to six minus one point two कितना दे देगा? One point two into three, three point six, ठीक है। इसको माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? टू पॉइंट फोर, ठीक है। तो y क्या है? x का डबल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कौन सा ऑप्शन मार्क कर सकते हैं? आप ए ऑप्शन यहाँ पे मार्क कर सकते हो, ठीक है।